Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो GULLIVER'S TRAVELS की समरी पर है। This novel was written by Augustan age satirical writer Jonathan Swift. So let's start with the summary of GULLIVER'S TRAVEL. Lemuel Gulliver, Gulliver Travels के मेन प्रोटैगनिस्ट हैं। He was Englishman and he was surgeon by profession. Profession से वो सर्जन थे, बट उनको अपना प्रोफेशन बिल्कुल भी पसंद नहीं था। He loved the adventures by ship. Ship adventures, sea voyages उनको बहुत ज़्यादा पसंद थे। सो डिफरेंट डिफरेंट वॉयेजेस में वो डिफरेंट डिफरेंट आइलैंड्स पहुंचे। सो, ऐसे चार आइलैंड्स में लेमुअल गलीवर पहुंचता है। पहला आइलैंड था Lilliput, second Brobdingnag, third Laputa and fourth Houyhnhnms. पहला जो आइलैंड होता है लिलीपुट, इसमें उसको बहुत छोटे छोटे लोग मिलते हैं, छह इंच हाइट के लोग मिलते हैं। सेकेंड आइलैंड ब्रॉबडिंगनैग में उसको बहुत बड़े साइज के, जाइंट साइज के लोग मिलते हैं और यहाँ पर वो अपने आप को एक लिलीपुटियन की तरह समझ रहा था, क्योंकि उस इन जाइंट पीपल के आगे ये बहुत ज्यादा छोटा लग रहा था Lemuel Gulliver. Next is Laputa. Laputa means flying island. तो यहाँ के लोग इसी फ्लाइंग आइलैंड में रहते थे और बहुत ही अजीब तरीके के थे, क्योंकि वो सारा दिन अपने थॉट प्रोसेस में, अपनी कैलकुलेशंस में बिजी रहते हैं। यहाँ के लोगों के दो ही इंटरेस्ट थे, वो थे म्यूजिक और मैथमेटिक्स। गलीवर, लेमुअल गलीवर लापुता से जाता है बालनी बारबी। लेगैडो बालनी बारबी की कैपिटल होती है। यहाँ पर वो एकेडमी ऑफ प्रोजेक्टर्स को विजिट करता है और यहाँ पे देखता है कि साइंटिस्ट बहुत ही अजीब अजीब से स्टडीज कर रहे हैं, जिसका कोई एंड रिजल्ट तो निकलना ही नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, एक घर को बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो छत से शुरू होता है और बाद में इसका बेस बनाया जाए। तो इस तरह की अजीब अजीब सी स्टडीज बालनी बारबी में चल रही थी। बालनी बारबी से जाता है वो Glubbdubdrib. Glubbdubdrib is the island of magician. यहाँ पर ही talks with the spirit of dead people. In magician की मदद से वो डेड पीपल के आत्माओं से बात करता है। Alexander, Hannibal, Caesar, Pompey, Brutus, Homer, Aristotle, इन सबसे वो बात करता है। ग्लुबडुबड्रिप से बात जाता है वो लचनक। लचनक में ही मीट्स इमोर्टल पीपल। ऐसे लोगों से मिलता है जो कभी भी नहीं मरते। लचनक से जाता है वो जापान। तो यहां पर इसकी थर्ड जर्नी, जर्नी टू लापता, खत्म होती है।
फोर्थ आइलैंड वो है ह्यूम्स। ह्यूम्स एक बहुत ही बड़ा बड़ा अजीब सा आइलैंड है क्योंकि यहाँ पर हॉर्सेस रहते हैं जो कि मास्टर्स होते हैं। हॉर्म्स का मतलब ही होता है रेस ऑफ़ हॉर्सेस। तो यहाँ पर जो हॉर्सेस हैं वो मास्टर्स हैं क्योंकि उनमें रैशनल थिंकिंग है, उनमें सोचने समझने की बहुत अच्छी शक्ति है। जबकि याहूज जो कि ह्यूमन बींग्स की तरह लगते हैं, जो कि नेकेड थे वहाँ पर, वो इन हॉर्सेस के सर्वेंट्स थे। ये अनसिविलाइज्ड और ब्रूटल लोग थे याहूज। तो हॉर्सेस जो थे मास्टर्स और याहूज अनसिविलाइज्ड पर्सन थे। तो ये चार आइलैंड्स हैं। अब इन चार आइलैंड्स को हम एक एक करके देखते हैं। First part is voyage to Lilliput. क्योंकि गलीवर एक सर्जन था तो उसको एक शिप में सर्जन की जॉब मिलती है। 1699 में अब वो अपनी वॉयेज स्टार्ट करता है। जबकि जब वो सी में होता है तो अचानक से एक भयंकर तूफ़ान आता है, जिसकी वजह से उनकी शिप तहस नहस हो जाती है। वो शिप से स्विमिंग करता हुआ एक लैंड की तरफ़ पहुँचता है। जब वो लैंड में पहुँचता है तो वो बहुत ज़्यादा थका हुआ फील करता है और वहाँ पर सो जाता है। जब वो उठता है तो वो देखता है कि वो सब तरफ़ से चेन से बंधा हुआ है। And he is surrounded by crowd of people of six inch height. और वो ऐसे लोगों से घिरा हुआ है जो कि बहुत ही छोटी हाइट के हैं, सिक्स इंच हाइट के हैं। और ये सभी लोग उस पे एरो शूट करते हैं, उसके ऊपर तीर चला रहे होते हैं। अब गलीवर को वहाँ के किंग के पास ले जाया जाता है, उसके लिए स्पेशल कैरेज, ह्यूज कैरेज बनाया जाता है। किंग देखकर, इतने बड़े प्राणी को देखकर बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड हो जाता है। अब ना तो किंग अपनी बात समझा पा रहा गलीवर को, ना ही गलीवर किंग को अपनी बात समझा पा रहा। बट थोड़े दिनों में गलीवर उनकी लैंग्वेज सीख लेता है, लिलीपुटियन लैंग्वेज सीख लेता है। बट इन दिनों में उसको चेन से बांधा जाता है। गलीवर को उधर नाम दिया जाता है क्विनबस फ्लेस्ट्रिन। क्विनबस फ्लेस्ट्रिन मीन्स मैन माउंटेन। तो इसको क्विनबस फ्लेस्ट्रिन या मैन माउंटेन के नाम से उधर पुकारा जाता है। जब देखा किंग ने कि ये जेंटल है, गुड बिहेवियर है, हार्मलेस क्रिएचर है, तो किंग ने इसको चेनों से छोड़ दिया। सो he was release, चेनों की बंदिशों से वो छूट गया। और किंग ने परमिशन दी कि now he can move around the city. City के रूट को क्लियर किया गया ताकि कोई भी इंसान उसके पैरों के नीचे क्रश ना हो जाए। जब वो जा रहा था, सिटी को घूम रहा था, सो उसने क्वीन को देखा, प्रिंस को देखा, प्रिंसेसेस को देखा और वहाँ पर क्वीन ने अपना हाथ विंडो से उसको दिया एंड गलीवर ने उसको किस किया।
अब एक बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट हो रहा है, वो है ब्लेफिस्कू। लिलीपुट का एक नेबरिंग नेशन होता है ब्लेफिस्कू, जो कि एक नदी से सेपरेटेड होता है। ये जो नदी है या ये चैनल है 800 यार्ड्स चौड़ी है और 6 फीट्स डीप है। गलीवर के लिए तो ये नदी ना के बराबर है, बट इन लिलीपुटियंस और ब्लेफुस्कू के लिए ये बहुत बड़ी चीज थी, बहुत बड़ी नदी थी। अब ब्लेफुस्कियन आर्मी ने लिलीपुट को एक बार इन्वेड कर दिया। इस पे कब्जा करने के लिए बहुत सारी शिप्स ब्लेफुस्कू से आती हैं। अब जब लिलीपुट देखते हैं कि ब्लेफुस्कियन आर्मी आ रही है तो वो गलीवर से हेल्प मांगती हैं। गलीवर बहुत सारी रोप्स लेता है और रोप्स को टाई कर देता है हुक से। अब इन्हीं रोप्स और हुक की मदद से वो इन सभी शिप्स को लिलीपुट की तरफ खींच लेता है। अब यहाँ जो शिप्स पे जो आर्मी होती है, जो लोग होते हैं, वो बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और घबरा के वो अपने ब्लेफुस्की की तरफ स्विम करना करके चले जाते हैं। सो, एक तरफ से लिलीपुट भी बच गया ब्लेफुस्कियन इन्वेजन से और ब्लेफुस्कू के लोग भी बच जाते हैं। अब लिलीपुटियन किंग बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि ब्लेफुस्कियन आर्मी बिल्कुल भी उन पे इन्वेड नहीं कर पाती। अब वो डिमांड करता है गलीवर से कि वो ब्लेफुस्कियन के पूरे एम्पायर को डिस्ट्रॉय कर दे, बट ये गलीवर को बिल्कुल भी मंजूर नहीं था। वो लिलीपुटियन किंग चाहता था कि वो ब्लेफुस्कियन एम्पायर का भी किंग बन जाए, लिलीपुटियन का भी किंग बन जाए, वाइसराय बन जाए और वहां के लोग यहाँ के स्लेव बन जाए। तो गलीवर ने इसके लिए मना कर दिया। उसने वो अननेसेसरी किसी भी लोगों को परेशान नहीं करना चाहता था, किसी को मारना नहीं चाहता था। तो इसी वजह से किंग उसके प्रति थोड़ा सा कोल्ड हो गया, उसके प्रति थोड़ा सा रूखापन दिखाने लग गया। बाद में ब्लेफुस्कियन आर्मी ने लिलीपुटियन से पीस ट्रीटी भी की। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट इंसिडेंट है ब्लेफुस्कियन इन्वेजन टुवर्ड्स लिलीपुट। एक और इंसिडेंट है fire broke out in queen's apartment. तो क्वीन के अपार्टमेंट या क्वीन के पैलेस में फायर लग जाती है। अब इतना पानी नहीं होता कि उस फायर को बुझा दिया जाए। So Gulliver extinguished this fire, he put out this fire by urinating on it. So उस पर यूरिनेट करके वो उस फायर को बुझा देता है। इससे काफी लोगों की जान भी बच जाती है और आग भी बुझ जाती है। But but urination within the palace was forbidden. Palace में यूरिन करना ये तो फॉरबिडन था। सो, एक फ्लिमनैप है जो कि लिलीपुट में रहता है और वो गलीवर का सीक्रेट एनिमी है। वो किंग को गलीवर के खिलाफ भड़काता है और बहुत सारे चार्जेस इसके खिलाफ इकट्ठे करता है। पहला चार्जेस है that Gulliver urinated within the walls of palace. Palace की वॉल में उसने यूरिनेट कर दिया।
जबकि यहाँ पे urination was forbidden. He refuse to seize remaining ship of Blefuscu, जबकि किंग ने कहा था कि बाकी शिप्स को भी लेकर आओ और बाकी एम्परर को भी डिस्ट्रॉय करो, तो इसके लिए मना कर दिया। तो ये भी इसके लिए चार्ज रहा। और ये भी चार्ज लगाया कि गलीवर ने ब्लेफुस्कू के साथ एक सीक्रेट मीटिंग की है, जिसकी वजह से ब्लेफुस्कू ने लिलीपुट के साथ पीस ट्रीटी की है। सो, इतने सारे चार्जेस लगा दिए जिसकी वजह से गलीवर को डेथ इम्पीचमेंट की सजा मिलती है, उसको डेथ की सजा मिलती है। बट जब ये डेथ इम्पीचमेंट वो सुनता है और ये इतने सारे चार्जेस सुनता है गलीवर, तो वो सोचता है यहाँ से खिसकना ही, स्लिप होना ही बेहतर है। तो वो स्लिप हो जाता है ब्लेफुस्कू के, ब्लेफुस्कू में खिसक जाता है। ब्लेफुस्कू का किंग उसको बहुत welcome करता है, क्योंकि ब्लेफुस्कू के किंग को पता होता है कि उसने आर्मी को बिल्कुल भी परेशान नहीं किया था। सो, बाद में गलीवर को एक बोट दिखती है बहुत बड़ी, और ब्लेफुस्कू का किंग उसकी हेल्प करता है, उसको बहुत सारी ऑक्स, शिप, काउस ये सब देता है ताकि वॉयेज में उसको किसी भी तरह से खाने पीने की दिक्कत ना आए। तो 1701 में वो अपने घर पहुंच जाता है। तो लिलीपुट की जर्नी ये दो साल तक चलती है। अब हम सेकंड इसकी जर्नी देखते हैं लेमुअल गलीवर की, voyage to Brobdingnag. Brobdingnag voyage 1702 में एक तरह से वॉयेज अपनी दूसरी शुरू करता है। शिप का नाम होता है एडवेंचर। अब एक स्टॉर्म आ जाती है, बहुत बड़ा तूफान आता है। तो लकीली शिप के लोगों को एक लैंड दिखती है, वो वहां पर शेल्टर भी लेते हैं। बट गलीवर बहुत ही लैंड के इंटीरियर में चला जाता है और जब वो शोर में आता है, समुद्र के किनारे आता है, तो वो देखता है कि बोट में, बोट के जो लोग होते हैं वो फटाफट बोट की तरफ भाग रहे हैं और बोट फटाफट नदी के किन, समुद्र के किनारे से दूर जाती जा रही है। वो इसलिए दूर जा रहे थे क्योंकि वहां पर एक बहुत बड़ा इंसान खड़ा हुआ था जो कि इस शिप का पीछा कर रहा था। तो अब गुलिवर तो इस लैंड में रह जाता है, इस, इसी लैंड में रह जाता है, जबकि इसके सारे जो फ्रेंड्स या इसके सारे जो अकम्पनीड पीपल थे वो सब चले जाते हैं। अब उसने देखा कि इतने बड़े लोग हैं तो वहां पर तो वो अपने आप को लिलीपुटियन की तरह स्मॉल समझ रहा था। अब गुलिवर शरण लेता है फार्मर के हाउस में। फार्मर की एक बेटी थी जिस जो कि नौ, नौ साल की थी, वो उसका बहुत ध्यान रखती थी, उसके लिए कपड़े सिलती थी। तो गलीवर ने उसका नाम रखा ग्लूमेडेल क्लिच। ग्लूमेडेल क्लिच मतलब लिटिल नर्स। अब ये जो फार्मर है इसको बॉक्स में रखता था, इसको टाउन में, सिटी में, एग्जीबिशन में लेकर जाता था गलीवर को, ताकि वो उसको दिखा सके और लोग इसके, इसको देख के खुश होएं और कुछ पैसे दे पाएं।
सो farmer की कमाई भी इससे बहुत अच्छी होती थी। ग्लूमेडल क्लिच भी इसके साथ साथ जाती थी गलीवर के साथ साथ और इसका बहुत ध्यान रखती थी। अब फार्मर रॉयल कोर्ट में जाता है और यहाँ पर गलीवर को दिखाता है। क्वीन बहुत इंप्रेस्ड हो जाती है और ग्लूमेड और गलीवर को परचेज कर लेती है। और गलीवर के कहने पर ग्लूमेडल क्लिच भी उसी कोर्ट में रहती है, क्वीन के घर में रहती है, क्योंकि ग्लूमेडल क्लिच इसका बहुत ध्यान रखती है। अब क्वीन के दरबार में एक ड्वार्फ होता है जो कि बहुत जेलस होता है गलीवर से। वो इसको बहुत ज़्यादा परेशान करता है क्योंकि अब क्वीन का सारा अटेंशन ये गलीवर ले लेता है। उसको छोटे छोटे जानवरों से, फ्लाइज, मंकीज, रैट्स, डॉग से भी डेंजर था क्योंकि यहाँ के छोटे छोटे जानवर भी बहुत ज़्यादा बड़े थे। अब यहाँ का जो किंग था ब्रॉबडिंगनैक का, ये किंग बहुत लर्नेड मैन था, पीस लविंग मैन था। He was a man of excellent understanding. वो किंग उससे बहुत सारी चीज़ें पूछता है गलीवर से, उसकी कंट्री के बारे में। गलीवर बताता है कि यहाँ पे पार्लियामेंट है, हाउस ऑफ लॉर्ड है, हाउस ऑफ कॉमन है, English court of justice. But king ये डिक्लेयर करता है कि England is the land of corrupt corruption, revolution, cruelty, hatred, murders, rebellions. तो वो इंग्लैंड को एक अच्छा देश नहीं समझता। जबकि गलीवर कहता है कि ब्रॉबडिंगनैक का जो किंग है वो भी अपनी पावर बढ़ा सकता है क्योंकि उसको गन पाउडर बनाने का एक फॉर्मूला आता है। बट किंग क्योंकि पीस लविंग पर्सन था, उसने ब्लंटली ये रिफ्यूज कर दिया। एक दिन किंग और क्वीन वो अपनी जर्नी में जा रहे थे और गलीवर को तो एज यूजुअल एक छोटे से कैरेज बॉक्स में रख दिया जाता था। वहां पर एक बार ईगल आई, उस कैरेज बॉक्स को उठाती है और वो समुद्र के ऊपर चली जाती है और समुद्र पे एक्सीडेंटली ये बॉक्स है वो गिर जाता है और गलीवर को कोई चोट नहीं लगती और वो इंग्लैंड चला जाता है और यहीं पर इसकी सेकंड वॉयेज खत्म हो जाती है। अब जो उसकी थर्ड वॉयेज है वो है अ वॉयेज टू लापुता, बालनिबार्बी, ग्लुबडिबड्रिप, लचनेक और जापान। तो सबसे पहले वो सिक्सटीन हंड्रेड सिक्स में वॉयेज शुरू कर, करता है। अभी इसको दस दिन ही नहीं होते ब्रॉबडिंगनैक से आए हुए कि वो अपनी नेक्स्ट जर्नी भी शुरू कर देता है और ये जर्नी में भी वो स्टॉर्म आ जाता है और वो आइलैंड पे आ, आ जाता है। तो जब वो आइलैंड पे होता है तो वो देखता है कि उसके और सन के बीच में एक ओपेक बॉडी फ्लाई कर रही है और वो पुली की मदद से उस ओपेक बॉडी में जब जाता है और इस ओपेक बॉडी को कहते थे लापुता या फिर फ्लाइंग आइलैंड। इसमें बहुत सारे लोग रहते थे। ये लोग बहुत ही ज़्यादा अजीब तरह के लोग थे क्योंकि ये हमेशा अपने थॉट्स में खोए हुए होते थे, स्पेकुलेशंस में खोए हुए होते थे, बिजी थे हमेशा अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, बहुत बिजी लोग थे ये।
और हर एक पर्सन के साथ उनका एक सर्वेंट होता था और उन सर्वेंट के पास एक बैलून होता था। जब उन सर्वेंट्स को बताना होता था कि कोई इंपॉर्टेंट चीज़ आपको देखनी है या समझनी है तो वो बैलून्स इन लोगों के कान में या इनके मुँह के आसपास फोड़ देते थे ताकि ये अपने थॉट से निकले और उस चीज़ को देखें। तो ये जो लापुता आइलैंड था वो सर्कुलर आइलैंड था, फोर एंड हाफ़ माइल इसकी डायमीटर था और हॉलो फ्रॉम इनसाइड। और जब वो हॉलो था तो लोग यहाँ पे अंदर भी जा सकते थे, ये केव की तरह था। तो ये बहुत अजीब सा था क्योंकि यहाँ की डिशेस बहुत अजीब थी। मटन इक्विलेटरल ट्रायंगल की शेप में था, बीफ रोम्बस, पुडिंग सर्कल और भी बहुत सारे खाने की चीजें, musical instrument like fiddle, harp, flute की शेप में थे। यहाँ पर एक टेलर आता है जो गुलिवर के कपड़े भी सिलता है, वो बहुत रूलर लाता है, कंपास लाता है, इन सबसे इसकी मेजरमेंट भी लेता है ताकि उसके कपड़े स्टिच कर सके। अल्टीमेटली जब कपड़े स्टिच होकर आते हैं तो बहुत ही ज़्यादा गंदे तरीके से वो सिले हुए होते हैं, मिसफिट कपड़े होते हुए। यहाँ के लोगों को दो ही चीज़ों पसंद थी, म्यूजिक एंड मैथमेटिक्स। इसमें ही दो चीज़ों में इंटरेस्ट था। कोई भी उनको idea, beauty, beauty of women को प्रेज करना होता था, वो लाइंस, फिगर्स, इन सबसे वो प्रेज करते थे। हाउसेज राइट एंगल शेप में नहीं थे, टेढ़े मेढ़े थे। इमेजिनेशन, फैंसी, इन्वेंशन, रीजनिंग, ये तो एलियन थे, इन सब चीज़ों के बारे में तो पता ही नहीं था। वो सिर्फ मैथमेटिक्स पे ही ध्यान देते थे। लापुटियन एस्ट्रोनॉमर्स थे जो यूरोपियन एस्ट्रोनॉमर्स से काफ़ी आगे निकले हुए थे, काफ़ी सारी डिस्कवरीज की थी। अब यहाँ पर गलीवर नेग्लेक्टेड फील करता था क्योंकि यहाँ के लोग तो अपने ही थॉट्स में बिजी रहते थे। सो, इसने किंग से परमिशन ली कि वो चला जाए। किंग ने लेटर ऑफ रिकमेंडेशन लिया लेगैडो में, तो Lagado is the capital of Balnibarbi, और वहां पर वो चला जाता है। यहाँ पर वो लेगैडो में वो एकेडमी ऑफ प्रोजेक्टर्स को विजिट करता है। बहुत अजीब अजीब से साइंटिस्ट इधर एक्सपेरिमेंट्स कर रहे होते हैं, like extracting sun beams from cucumber, खीरे से सन की किरणें एक्सट्रैक्ट करना, restore human excreta to original food, human का जो वेस्ट प्रोडक्ट है या एक्सक्रीटा है उसको ओरिजिनल फूड में बनाना, जो डाइजेशन के बाद जो एक्सक्रीटा बना है उसको ओरिजिनल फूड में लाना, to make gun powder out of ice, बर्फ से गन पाउडर बनाना, architect building house from roof to base, छत से शुरू करना घर को बनाना और फिर बेस बनाना, ब्लाइंड मैन मिक्सिंग कलर्स, मतलब बहुत अजीब अजीब सी यहाँ पर लेगैडो में उसने चीजें देखी। लेगैडो से वो जाता है ग्लुप डुप ड्रिप, वहाँ this is the island of magician. मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर उसने बहुत सारे स्पिरिट से बात की, अलेक्जेंडर से भी बात की तो उसने कहा कि वो उसकी डेथ पॉइजन से नहीं हुई थी बल्कि एक्सेसिव ड्रिंकिंग से हुई थी। एरिस्टोटल भी बताता है कि मैंने फिलोसफी में बहुत मिस्टेक्स की। ग्लुप डुप ड्रिप से जाता है वो लजनेक, लजनेक में वो इमॉर्टल्स को देखता है। इन इमॉर्टल्स को देखने से पहले तो वो सोच रहा था कि कितने लकी लोग हैं कि इनको कभी डेथ की टेंशन ही नहीं होती होगी इमॉर्टल लोगों को, बट बाद में इसने गलीवर ने इमॉर्टल लोगों की मिजरेबल कंडीशन देखी कि कैसे वो तड़प रहे हैं।
अब वो लेजनत से जाता है जापान और यहाँ पर उसकी थर्ड जर्नी खत्म हो जाती है। Next journey is a voyage to the country of Houyhnhnms. Houyhnhnms का मतलब ही होता है रेस ऑफ हॉर्स। सो, uh, जब वो नेक्स्ट वॉयेज कर रहा होता है तो पायरेट्स अटैक कर लेते हैं और वो पायरेट से बचकर वो सी कोस्ट में आ जाता है और वहाँ पर वो इस आइलैंड में पहुँच जाता है। सबसे पहले तो वो कुछ डेंजरस क्रिएचर्स को देखता है और वो उसको लग रहा था कि वो बहुत खतरे में है, बट बाद में देखता है कि जैसे ही हॉर्सेज आए ये डेंजरस क्रिएचर्स भी भाग गए। तो ये जो हॉर्सेस थे एक्चुअली जब वो बिहेव जिस तरह से कर रहे थे उससे पता लग रहा था कि ये रैशनल बींग्स हैं, इनको सोचने समझने की बहुत अच्छे से पावर है। और पहले तो गलीवर को ये लगा कि ये कोई मैजिशियंस है जिसने हॉर्सेस का रूप धारण कर लिया, बट ये सच में हॉर्सेस थे जो कि रैशनल बींग्स थे। इनके सर्वेंट से याहूज जो कि ह्यूमन बींग्स की तरह दिखते थे और वो नेकेड थे। हॉर्सेस ने अपनी हॉर्सेस सोचते थे कि ये याहू, ये जो गलीवर है वो एक याहू है, बट थोड़ी सी उसमें अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, इसमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो अच्छी वाली हैं, इसमें सोचने समझने की शक्ति है। तो हॉर्सेस ने गलीवर को अपनी लैंग्वेज सिखाने की कोशिश की, गलीवर ने उनकी लैंग्वेज भी सीखी। और जो इस हर्म्स के आइलैंड में there was no word for lying और फॉल्सहुड, ये हमेशा सच बोलते थे और कभी भी गलत नहीं बोलते थे, झूठ नहीं बोलते थे। यहाँ की जो पॉलिटिकल लाइफ, अब गलीवर इन हॉर्सेस को political life, king, queen, England war with France, इन सब के बारे में बताता है और याहू सब समझ रहे होते हैं या कुछ नहीं भी समझ रहे होते, क्योंकि जो इंग्लैंड है इसमें झूठ की बहुत सारी चीजें हैं, जबकि याहूज को झूठ तो समझ आता ही नहीं था। तो जो याहूज सॉरी हॉर्सेस को जो झूठ समझ नहीं आता था। अब इधर भी फिर वो बताते हैं हॉर्सेस कि यहाँ के जो याहूज हैं इनको भी शाइनिंग स्टोन कुछ पसंद है जिसके पीछे वो लड़ते लुड़ते रहते हैं। अब यहाँ के जो हॉर्सेस हैं ये बहुत पोलाइट होते हैं, फ्रेंडशिप इनमें कूट कूट के भरी होती है और अगर इनके दो बच्चे हो जाते हैं तो वो थर्ड वन प्रोड्यूस नहीं करते क्योंकि ओवर पॉपुलेशन ना हो जाए, इसी वजह से ये हमेशा लॉयल रहते हैं एक दूसरे के लिए। ये horses they died only of the old age, कोई बीमारी से हमें इनको नहीं मारा जा सकता, ये ओल्ड एज से ही मरते थे क्योंकि they were free from diseases, बहुत क्लीन थे ये लोग। और जब किसी आसपास के इंडिविजुअल की हॉर्स की डेथ हो जाती थी तो कभी भी ये रिग्रेट नहीं करते थे। These horses were free from evils. अब जो गलीवर है वो इनके साथ रहना चाहता था, but he was not allowed to live with Houyhnhnms, क्योंकि वो समझते थे कि ये याहू की ब्रीड का ही है। और इसी जब उसने सुना कि वो नहीं रह सकता इन हॉर्सेस के साथ, तो वो बहुत ही ज़्यादा घबरा गया और घबराहट के मारे उसको चक्कर आके वो गिर भी गया, क्योंकि वो सचमुच में नहीं जाना था, वो यहीं अब रहना चाहता था। बट उनको जाना पड़ा, गलीवर ट्रैवल, गलीवर को जाना पड़ा इंग्लैंड में। तो गलीवर की फोर्थ जर्नी भी यहाँ पर समाप्त हो जाती है। So this is all about the summary of GULLIVER'S TRAVELS. Thank you. Have a nice day.